नमस्कार, मैं रितिका, आप देख रहे हैं the pamphlet. शुरू करते हैं आज की वीडियो से। भारत और पाकिस्तान के बीच मई उन्नीस सौ निन्यानवे से जुलाई निन्यानवे तक चले कारगिल युद्ध में हजारों लोग मारे गए थे। पाकिस्तानी सरकार द्वारा दिए गए आंकड़ों के अनुसार लगभग चार हज़ार पाकिस्तानी इस लड़ाई में मारे गए थे, जबकि पाँच सौ से अधिक भारतीय सैनिकों ने ड्यूटी के दौरान अपनी जान गंवाई थी। इस कारगिल युद्ध में सबसे बड़े विलन थे परवेज मुशर्रफ। उनकी कल मृत्यु हो गई। दुर्भाग्य की बात यह है कि जीते जी कश्मीर छीन लेने की चॉइस रखने वाले परवेज मुशर्रफ को मरने के लिए पाकिस्तान तक नसीब नहीं हुआ, लेकिन भारत में बैठे बैठे कुछ पाक परस्त कल फूट फूट कर रो रहे थे और अपना दुखड़ा गा रहे थे। इनमें से एक नाम जो सबसे ऊपर आता है वो है Shashi Tharoor का। congress नेता Shashi Tharoor ने पाकिस्तान के एक्स प्रेसिडेंट परवेज मुशर्रफ की मौत के बाद एक ट्वीट किया। परवेज मुशर्रफ को श्रद्धांजलि देते हुए Shashi Tharoor ने अपने ट्वीट में ये लिखा कि परवेज मुशर्रफ भारत के कट्टर दुश्मन थे और कारगिल के लिए जिम्मेदार थे, लेकिन लेकिन उन्होंने दो हज़ार दो से दो हज़ार सात के बीच भारत के साथ शांति के प्रयास किए। मतलब Shashi Tharoor की अगर चलती तो कल कहीं परवेज मुशर्रफ के लिए शांति के लिए नोबेल प्राइज या फिर ऐसे कोई पुरस्कार की मांग ना कर लेते। कुछ लोगों ने तो Shashi Tharoor को ये भी याद दिलाया कि रुको भाई, ठहरो जरा, ये परवेज मुशर्रफ है, मेहर तरार नहीं। कांग्रेसी नेताओं को आज भी पाकिस्तान की पाकिस्तानियत में ही फिरदौस नजर आती है। पाकिस्तानी नेताओं को अपना मामा डिक्लेयर करने की बेचैनी और तड़प ही congress नेताओं के अंदर कुछ ऐसी है जैसे आज भी देश के अंदर कई हिस्सों में महिलाएं अपने पति, जेठ और ससुर का नाम लेने से बचती हैं। उसी तरह congress के नेता और राहुल गांधी के राजनीतिक गुरु कहे जाने वाले दिग्विजय सिंह मुंबई हमले के मास्टरमाइंड हाफिज सईद को साहब कहते हैं। उन्होंने उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में हाफिज सईद के लिए बेहद सम्माननीय तरीके से उन पर उनको जैसे आदर सूचक शब्दों का इस्तेमाल भी किया था। मतलब अगर उस वक्त हाफिज सईद दिग्विजय सिंह के सामने आ जाते तो हो सकता था कि वो अपने चेहरे को बुरके से भी ढक लेते। शायद इन सबको देखकर ही पाकिस्तान के पिछले प्रधानमंत्री नवाज शरीफ ने मनमोहन सिंह को देहाती औरत भी बोल दिया था। ऐसे ही एक मणिशंकर अय्यर भी थे, वो अलग ही लेवल पर चलते थे। उन्होंने तो पाकिस्तान से भारत में सरकार गिराने की तक मदद मांग ली थी। भारत में आर्मी जनरल को भले ही congress के नेता सड़क छाप गुंडा कहते हो, पर पाकिस्तानी जनरल को एकदम टाइट वाला हक देते हैं, जैसे लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप वाले दो प्रेमी जोड़े लंबे टाइम बाद के बाद मिलते हैं और आलिंगन करते हैं, जैसे कई सदियां गुजरने के बाद ये किसी वैलेंटाइन वीक में मिल रहे हो। लेकिन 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 जिस परवेज मुशर्रफ ने कारगिल में मारे गए अपने सैनिकों की डेड बॉडीज तक लेने से मना कर दिया था, उसे शांति का मसीहा बताने वाले सिर्फ Shashi Tharoor नहीं है। मेन कैरेक्टर अभी बाकी है, जिनका नाम आप गेस कर चुके होंगे, ऑब्वियसली Subramanian Swamy.
Subramanian Swamy ने परवेज मुशर्रफ की मौत के अगली सुबह एक ट्वीट करके लिखा था कि मुशर्रफ को वो पर्सनली जानते थे और वो भी शांति के लिए काम करना चाहते थे। लोग स्वामी से सवाल भी कर रहे हैं कि भाई आखिर कहना क्या चाहते हो। लोग उनसे पूछ रहे हैं कि चचा मुशर्रफ ने शांति के प्रयास कारगिल से पहले किए थे या कारगिल के बाद। अब इसके जवाब में Subramanian Swamy लॉजिक भी देते हुए नजर आए और उन्होंने ये भी कहा कि कारगिल के युद्ध में मुशर्रफ तो अपनी सिर्फ ड्यूटी निभा रहे थे। लोग शायद भूल गए हैं कि सैन्य तख्ता पलट से पाकिस्तान पर शासन करने वाले इसी मुशर्रफ ने अपने ईगो के लिए कई हजार पाकिस्तानियों को कारगिल के युद्ध में मरवाया था और भारत के करीब पाँच सौ से अधिक सैनिकों ने इसमें अपना बलिदान दिया था। मुशर्रफ से आज के दिन पर सिर्फ इतनी ही संवेदना हो सकती है कि जिस इंसान को कश्मीर चाहिए था वो पाकिस्तान की महंगाई और आटे की खबर सुनकर चल बसा। हम इतनी उम्मीद करते हैं कि भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। आगे की खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए the pamphlet पे। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर दबा दें। धन्यवाद।